नमस्कार सभी साथियों को, स्वागत करता हूं सभी का इस यूट्यूब चैनल पर। राजस्थान के इतिहास और कला संस्कृति की क्लास नंबर उनतीस आज हम पढ़ने वाले हैं। कल भी हमने राजस्थान के प्रमुख व्यक्ति जो है उनके बारे में पढ़ा था साथियों, और आज की इस क्लास में भी कल लगभग जो राजस्थान के प्रमुख 25 जो व्यक्ति है इनके बारे में पढ़ लिया था। तो आज की ये जो क्लास है कल की क्लास से बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, क्योंकि कल जो हमने राजस्थान के प्रमुख प्रमुख व्यक्ति पढ़े थे तो उनसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट जो आज पढ़ने वाले हैं ये है साथियों। क्यों? क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन आज की इस क्लास से हंड्रेड परसेंट बनने वाले हैं। इस बात की बिल्कुल मैं गारंटी दे सकता हूँ कि आज की इस वीडियो से एग्जाम में प्रश्न जरूर आएंगे। तो वीडियो को पूरा देख करके जाइएगा। आप वीडियो को पूरा देखोगे तब बिल्कुल आपको भी लगेगा कि वास्तव में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्लास है ये। रीट मेंस 2023 लेवल एक प्लस लेवल दो के लिए है ये। तो चलिए शुरू करेंगे आज के इस वीडियो को साथियों। देखिएगा यहाँ पर पार्ट टू है ये, राजस्थान के प्रमुख व्यक्ति के पार्ट टू है ये। पार्ट वन क्लास नंबर अट्ठाईस में हमने कंप्लीट किया था। और जो कला संस्कृति की ये जो क्लास नंबर उनतीस है, राजस्थान के प्रमुख व्यक्ति पार्ट टू, इस टॉपिक का लास्ट वीडियो है ये। कल वापस नया टॉपिक हम पढ़ेंगे साथियों। तो चलिए शुरू करेंगे। यहाँ पर हम सबसे पहले आज छब्बीसवें नंबर पर मुहनो मुहणोत नैणसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। नाम सभी ने सुना होगा मुहणोत नैणसी का। साथियों इन्होंने ख्यात की रचना की थी। जिस प्रकार से अबुल फजल ने अकबरनामा की रचना की थी तो उसी प्रकार से मुहणोत नैणसी ने ख्यात की रचना की थी। डायरेक्टली प्रश्न पूछा जाता है कि ख्यात की रचना किसने की थी, तो आंसर क्या रहेगा, मुहणोत नैणसी ने ही ख्यात की रचना की थी। इनकी जो दूसरी रचना है उसका नाम है मारवाड़ रा परगना री विगत। साथियों यहाँ से प्रश्न पूछने के बहुत ज़्यादा चांसेज है। आपने भी देखा होगा कि यहाँ से कई बार प्रश्न पूछा गया है अलग-अलग एग्जाम्स में। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि देखो जो मुहणोत नैणसी ने ख्यात की रचना की, इसकी तुलना अबुल फजल के अकबरनामा से की जाती है। ठीक है ना, प्रश्न पूछ लिया जाता है कई बार कि अबुल फजल के अकबरनामा की तुलना किससे की जाती है, तो ख्यात की जो रचना है इससे की जाती है साथियों। और ये ख्यात जो है ये किसकी रचना है, मुहणोत नैणसी की। दूसरी रचना मोस्ट इंपोर्टेंट है मारवाड़ रा परगनारी विगत। मुंशी देवी प्रसाद ने मुहणोत नैणसी को राजपुताने का अबुल फजल भी कहा है। पूछ लिया जाता है एग्जाम में कि किसने मुहणोत नैणसी को राजपुताने का अबुल फजल कहा है, तो आंसर क्या रहेगा, मुंशी देवी प्रसाद ने। किसको कहा है, मुहणोत नैणसी को। क्या कहा है, राजपुताने का अबुल फजल। देखो महाराजा जसवंत सिंह के यहाँ पर जब महाराजा जसवंत सिंह शासक थे तो उनके शासन में ये दीवान के पद पर थे साथियों, और इन पर कुछ आरोप लगे थे। किन पर, मुहणोत नैणसी पर कुछ आरोप लगे थे कि इन्होंने इनके जो मतलब मतलब एक तरह से इनके पास वित्त विभाग था, ठीक है ना। कौन सा विभाग था? वित्त विभाग था। तो इनके जो रिश्तेदार है उनको उच्च पदों पर बैठा दिया है गलत तरीके से। इस प्रकार से इन पर कुछ आरोप लगे थे और इस आरोप के चलते मुहनोत नैन्सी पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगा दिया गया था। किसके द्वारा? महाराजा जसवंत सिंह के द्वारा। और मुहनोत नैन्सी को कैद कर लिया था, ठीक है ना। अब मुहनोत नैन्सी को कैद कर लिया और क्या जुर्माना लगाया? एक लाख रुपए का। देखो मुहनोत नैन्सी ये पैसे दे सकते थे, लेकिन अगर ये पैसे दे देते तो ये सिद्ध हो जाता कि भाई इन्होंने वास्तव में कुछ गबन किया है, इसी वजह से तो एक लाख रुपए इन्होंने जमा करवाए। तो इन्होंने क्या किया उसके बाद में, जब ये जेल में थे साथियों तीन अगस्त सोलह सत्तर, सोलह सौ सत्तर को, तो इन्होंने जेल में ही आत्महत्या कर ली थी। और ये इन्होंने पहले ही भी बोला था कि भाई मैंने किसी भी प्रकार का कोई गबन नहीं किया है, सिर्फ मेरे ऊपर आरोप लगाए गए हैं जो कि झूठे हैं। और इसी कारण से इन्होंने तीन अगस्त सोलह सत्तर, सोलह सौ सत्तर को जेल में आत्महत्या कर ली थी। तो आपको ये मुहनोत नैन्सी के बारे में कुछ विशेष चीज़ें जो है मैंने आपको बताई है, जिसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट तीन चीज़ें याद रखनी है कि पहली चीज़ तो मारवाड़ रा प्रगनारी विगत किसकी रचना है, आपका आंसर होगा मुहनोत नैन्सी की। मुहनोत नैन्सी की जो ख्यात है इसकी तुलना किससे की जाती है? अबुल फजल के अकबरनामा से की जाती है। और किसने मुहनोत नैन्सी को राज, राजपूताने का अबुल फजल कहा है? तो आंसर क्या रहेगा आपका? मुंशी देवी प्रसाद ने। किसको कहा है? मुहनोत नैन्सी को कहा है। क्या कहा है? राजपूताने का अबुल फजल। यहाँ से प्रश्न बनने के बहुत ज़्यादा चांस है जैसा आती इन तीनों चीज़ों से, तो इनको बिल्कुल अच्छी तरह से याद कर लेना, ठीक है ना। चलिए सत्ताईसवें नंबर पे हम बात करेंगे निहाल चंद के बारे में। निहाल चंद का नाम जरूर सुना होगा आपने, क्योंकि निहाल चंद का जैसे ही नाम आता है हमारे सामने एक चित्र उभर कर आ जाता है, बनी ठनी का चित्र। साथियों किसका चित्र उभर कर आ जाता है? बनी ठनी का चित्र, जिसके तीर की जैसे आंखें बना रखी थी। ए, मतलब आपने बनी ठनी का चित्र जरूर देख रखा होगा, तो उसमें देख लेना। तो वो जो चित्र है साथियों वो किसकी रचना है? निहाल चंद की। किशनगढ़ चित्रकला शैली को चरमोत्कर्ष पर पहुंचाने का श्रेय निहाल चंद को ही दिया जाता है। निहाल चंद ने बनी ठनी को राधा कृष्ण के रूप में चित्रित किया है, ठीक है ना। बनी ठनी को किसके रूप में चित्रित किया है? राधा कृष्ण के रूप में चित्रित किया है। और बनी ठनी का जो चित्र है इसको कहा जाता है भारतीय मोनालिसा। भारतीय मोनालिसा की संज्ञा किसको दी जाती है? बनी ठनी के चित्र को ही भारतीय मोनालिसा की संज्ञा दी जाती है। और बनी ठनी चित्र जो है साथियों किसके द्वारा? निहाल चंद के द्वारा बनाया गया है। आपको ये याद रखना, डायरेक्टली प्रश्न आ गए कि भाई निहाल चंद का संबंध किस चित्रकला शैली से है, तो आपका आंसर रहेगा किशनगढ़ चित्रकला शैली से। बनी ठनी का जो चित्र है इसको किसकी संज्ञा दी जाती है, तो आपका आंसर रहेगा भारतीय मोनालिसा की संज्ञा दी जाती है। तो दो प्रश्न यहाँ से बन सकते हैं। पहला प्रश्न बनेगा आपके, किशनगढ़ चित्रकला शैली का संबंध किससे है, तो निहाल चंद से, या निहाल चंद का संबंध किससे है, तो आपका आंसर रहेगा किशनगढ़ चित्रकला शैली से। और भारतीय मोनालिसा किसको कहा जाता है? तो बनी ठनी चित्र को ही क्या कहा जाता है? भारतीय मोनालिसा कहा जाता है साथियों। क्लियर है यहाँ तक सभी के? चलिए अट्ठाईसवें नंबर पे हम देखेंगे। अट्ठाईसवें नंबर पे आते हैं दयाल दास। दयाल दास ने एक रचना की थी साथियों, बीकानेर के राठौड़ोरी ख्यात। ख्यात है ये ना, ख्यात ख्यात ख्यातु नहीं है, ख्यात है, टाइपिंग मिस्टेक हुई है। तो बीकानेर के राठौड़ोरी ख्यात किसकी रचना है? दयाल दास की। दयाल दास से सिर्फ यही प्रश्न पूछा जाता है कि बीकानेर के राठौड़ोरी जो ख्यात है ये किन्होंने लिखी थी, तो आपका आंसर रहेगा दयालदास के द्वारा ही बीकानेर के राठौड़ोरी ख्यात लिखी गई थी। ठीक है, इतना ही एग्जाम में इनसे प्रश्न पूछा जाता है, क्योंकि आप सिर्फ वो चीज़ें पढ़ रहे हो जो एग्जाम में आने वाली है। वैसे तो दयालदास के बारे में दो तीन पेज लिखे हुए, लेकिन उनका जन्म कहाँ हुआ था और उन्होंने मतलब नॉर्मली चीज़ें थी साथियों, ये चीज़ें नहीं पूछी जाती है। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है बीकानेर के राठौड़ोरी ख्यात। ठीक है ना। अब आते हैं भाई सूर्यमल मिश्रण। सूर्यमल मिश्रण सभी जानते होंगे आप, बूंदी के थे ये। कहाँ के थे साथियों? बूंदी के रहने वाले थे। कौन? सूर्यमल मिश्रण। दस वर्ष की अल्प आयु में, मात्र दस वर्ष की आयु में ही साथियों इन्होंने राम राम रंजाट नामक रचना की थी। तो देखो भाई कितनी बड़ी बात है, मात्र दस वर्ष की आयु में ही सूर्यमल मिश्रण के द्वारा कौन सी रचना कर दी गई थी? राम रंजाट नाम से एक रचना, पहली रचना थी भाई इनकी। तो प्रश्न पूछ लिया कि सूर्यमल मिश्रण की प्रथम रचना कौन सी थी, तो आंसर क्या रहेगा? राम रंजाट सूर्यमल मिश्रण की प्रथम रचना थी। और ये रचना इन्होंने कितने वर्ष की आयु में कर दी थी साथियों? तो दस वर्ष की आयु में ही इन्होंने ये रचना की थी। इनकी जो प्रमुख रचना है वो है वंशी भास्कर। कौन सी है? वंशी भास्कर। साथियों सूर्यमल मिश्रण को राजस्थान के राज्य कवि का दर्जा भी प्राप्त है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है। एक तो वंशी भास्कर वाला बनता है, वंशी भास्कर को कई बार पूछ लिया गया है कि भाई वंशी भास्कर किसकी रचना है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? सूर्यमल मिश्रण की। और राजस्थान का राज्य कवि किसको कहा जाता है, तो आप तो भी आपका आंसर रहेगा सूर्यमल मिश्रण को। सूर्यमल मिश्रण का संबंध किस जिले से है, तो बूंदी जिले से। सूर्यमल मिश्रण की प्रथम रचना कौन सी है, तो आपका आंसर रहेगा राम रंजाट। कितने वर्ष में इन्होंने ये रचना कर दी थी? मात्र दस वर्ष की अल्पायु में ही सूर्यमल मिश्रण ने राम रंजाट नामक रचना कर दी थी, जो इनके जीवन की प्रथम रचना थी साथियों। वंशी भास्कर विशेष तौर पे पूछी जाती है, कई बार पूछ लिया गया है साथियों, कई बार, ठीक है ना। चलिए तीसवें नंबर पे बढ़ते हैं। तो देखो तीसवें नंबर पे हम बात करेंगे अमरचंद भाटिया के बारे में। किसके बारे में? अमरचंद भाटिया के बारे में बात करेंगे तीसवें नंबर पे। देखो अमरचंद भाटिया का जो प्रश्न बनता है वो क्या बनता है कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के स्वतंत्रता संग्राम में, जो अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति हुई थी साथियों, तो इस स्वतंत्रता संग्राम में फांसी का फंदा चूमने वाला पहला राजस्थानी अमरचंद भाटिया ही है। डायरेक्टली प्रश्न क्या बनता है कि अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, इसमें फांसी का फंदा चूमने वाला पहला राजस्थानी कौन था? तो आपका आंसर क्या रहेगा? अमरचंद भाटिया। ये आपको विशेष तौर पे याद रखना है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। और इससे यही प्रश्न पूछा जाता है कि प्रथम राजस्थानी व्यक्ति जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शहीद हुआ था, फांसी पर जिसको लटकाया गया था साथियों, तो उसमें किसका नाम आता है? अमरचंद भाटिया का नाम आता है। ठीक है ना, यहाँ तक। चलिए इकतीसवें नंबर पे बढ़ते हैं। इकतीसवें नंबर पे हम बात करेंगे उमादे के बारे में। देखो, जो रानी उमादे है, उमादे का नाम इतिहास में रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध है साथियों। रूठी रानी क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनका विवाह मारवाड़ के शासक मालदेव से हुआ था और ये किसकी पुत्री थी? जैसलमेर के राव लूणकरण सर की ये पुत्री थी। तो ऐसा माना जाता है कि विवाह के बाद में ही जो मारवाड़ शासक मालदेव थे और ये जो लूणकरण सर, मतलब ये दामाद और ससुर, इन दोनों में बिल्कुल भी नहीं बनती थी। और जो शासक मालदेव थे, इन्होंने राव लूणकरण सर की हत्या की योजना बनाई थी, जिसका पता किसको चल चल गया था? उमादे को चल गया था। इसी वजह से ये इनसे रूठ गई थी, मतलब अलग हो गई थी साथियों। इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है इतिहास में? रूठी रानी के नाम से जाना जाता है। और ये जीवन भर मारवाड़ शासक जो मालदेव थे, इनसे अलग रही थी साथियों, जीवन भर अलग रही थी। इसी वजह से इनको क्या कहा जाता है? रूठी रानी। तो डायरेक्टली प्रश्न पूछ लिया जाए कि रूठी रानी के नाम से कौन प्रसिद्ध है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? उमादे रूठी रानी। तो देखिएगा, हम बत्तीसवें नंबर पर देखो, उमादे के बारे में ज़्यादातर प्रश्न यही बनता है कि रूठी रानी के नाम से किसको जाना जाता है, तो आंसर रहेगा आपके उमादे। ठीक है ना। बत्तीसवें नंबर पे हम देखते हैं साथियों, गोरा बादल का बारे में पढ़ेंगे। गोरा बादल का संबंध भाई चित्तौड़गढ़ से है। कहाँ से है गोरा बादल का संबंध? चित्तौड़गढ़ से है। तो चित्तौड़गढ़ जो दुर्ग है, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में ये सेना नायक थे। कौन? गोरा और बादल साथियों। अलाउद्दीन खिलजी द्वारा राणा रतन सिंह को धोखे से बंदी बना लिया गया था तेरह सौ तीन ईस्वी में। इन्होंने अपनी कूटनीति एवं वीरता के बल पर उसे मुक्त करवाया था। किसे? राणा रतन सिंह ने, रतन सिंह को जब अलाउद्दीन खिलजी ने धोखे से क्या बना लिया? बंदी बना लिया। ठीक है ना। तो साथियों ये जो गोरा और बादल है, इन्होंने कूटनीति और वीरता, ठीक है, दोनों दिखाया। मतलब ये स्त्रियों के बेस में वहां पर गए और वहां पर जाकर के इन्होंने साथियों वीरता का परिचय देकर के किसको मुक्त करवाया था? अलाउद्दीन खिलजी से राणा रतन सिंह को मुक्त करवा लिया था। इसके बाद में जब युद्ध हुआ तो चित्तौड़गढ़ की रक्षा करते हुए अलाउद्दीन खिलजी की सेना से इन्होंने लड़ाई की और साथियों ये वीर गति को प्राप्त हुए थे। तो इसमें विशेष रूप से नाम आता है। देखो, जब रतन सिंह, ये वही है पद्मावती वाला, ठीक है ना, रतन सिंह पद्मिनी, इनका नाम जरूर सुना होगा आपने। तो साथियों इन्हीं के सेना नायक कौन थे? गोरा और बादल, जो कि अलाउद्दीन खिलजी की सेना से लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। चलिए तैंतीसवें नंबर पे हम बात करेंगे देखो चंद्रबरदाई के बारे में। चंद्रबरदाई के बारे में जब भी बात की जाती है तो सबसे पहले चीज आती है पृथ्वीराज रासो, ठीक है ना। पृथ्वीराज रासो जो महाकाव्य है, इनकी रचना चंद्रबरदाई के द्वारा ही की गई थी। जो ये पृथ्वीराज रासो है ये हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी माना जाता है। तो दो ही प्रश्न चंद्रबरदाई से हर बार पूछे जाते हैं, मतलब यहाँ से अगर प्रश्न बना तो देखो प्रश्न क्या बनता है कि पृथ्वीराज रासो के रचयिता कौन है, तो आंसर क्या रहेगा, चंद्रबरदाई ही पृथ्वीराज रासो के रचयिता है। पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य भी है। दो ही प्रश्न बनेंगे कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है, तो आंसर रहेगा पृथ्वीराज रासो। और पृथ्वीराज रासो की रचना किसने की, चंद्रबरदाई ने। मोस्ट इंपोर्टेंट, मैंने कहा है ना कि आज का ये जो वीडियो है मैं गारंटी इसीलिए दे रहा हूँ यहाँ से प्रश्न आने की, क्योंकि यहाँ से प्रश्न आना ही आना है, इसमें कोई डाउट नहीं है साथियों। वीडियो को पूरा देखोगे ना तब आपको बिल्कुल पूरा देखने के बाद में अब भी आपको लगने लग गया होगा कि यार ये तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें एक ही जगह यहाँ पर आपके लिए उपलब्ध कराई जा रही है। तो वीडियो को पूरा ही देख कर जाना साथियों। यूँ मान लीजिए कि आप एग्जाम अगर वीडियो को पूरा नहीं देखा तो आप एग्जाम में कम से कम तीन चार नंबर तो खो दोगे, कम से कम बता रहा हूँ। तो चंद्रबरदाई जो है इसमें इससे संबंधित जो प्रश्न पूछे जाते हैं क्या क्या है कि पृथ्वीराज रासो किसकी रचना है, चंद्रबरदाई की। हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है, पृथ्वीराज रासो। क्लियर है यहाँ तक सभी के। चलिए आगे बढ़ते हैं। चौंतीसवें नंबर पे हम बात करेंगे बीटू सूजा के बारे में। किसके बारे में, बीटू सूजा के बारे में बात करेंगे। लेकिन आप सभी को बता दूं कि ये जितनी भी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ रहे हो इन सभी की PDF study with PN Lodha application पर अवेलेबल है, ऐप पर, ठीक ठीक है। और जो भी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ रहे हो तो आज देखो टेस्ट नंबर 22 शाम चार बजे study with PN Lodha app पर आने वाला है। तो बाईसवां जो टेस्ट है और ये जो वीडियो आप देख रहे हो ना, इससे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो भी बन सकते हैं उन सभी प्रश्नों को शाम चार बजे ऐप पर अपलोड कर दिया जाएगा। मतलब जो चीज़ें आप यहाँ कला संस्कृति की पढ़ रहे हो वही चीज़, वही जो उसकी जो टेस्ट सीरीज है, मतलब उसके जितने भी टेस्ट बनते हैं उन टेस्टों को ऐप पर रोजाना अपलोड किया जा रहा है। बाईस टेस्ट हो चुके हैं साथियों कला संस्कृति के, भूगोल के बीस टेस्ट, साइकोलॉजी के दस प्लस टेस्ट, मतलब सारे सब्जेक्टों के टेस्ट वहाँ पर चलाए जा रहे हैं, जिसकी फीस मात्र एक सौ उनचास रुपये रखी गई है। तो ये जो टेस्ट सीरीज है अगर आपने ज्वाइन नहीं कर रखी है तो ऐप को डाउनलोड कर टेस्ट सीरीज जरूर ज्वाइन कीजिएगा। साथियों जो ऐप है इसका लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में भी दे रखा है, या फिर आप प्ले स्टोर पे जाकर भी इस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। तो देखो बीटू सूजा के बारे में हम बात करेंगे साथियों। ये चारण कवि था, राव जेतसी रो छंद नामक इन्होंने रचना की थी। तो प्रश्न पूछ लिया डायरेक्टली कि राव जेतसी रो छंद नामक रचना किसकी है? आपका आंसर रहेगा बीटू सूजा की ये रचना है। इनसे संबंधित यही प्रश्न आपसे बार बार पूछा जा सकता है कि राव जेतसी रो छंद नामक रचना किसने की? आपका आंसर क्या रहेगा? बीटू सूजा ने राव जेतसी रो छंद नामक रचना की थी, ठीक है ना। चलिए पैंतीसवां नंबर पे हम देखेंगे कविराज श्यामल दास के बारे में। साथियों कविराज श्यामल दास का जो प्रश्न बनता है एग्जाम में वो बनता है वीर विनोद की रचना किसने की थी? तो आंसर रहता है आपके कविराज श्यामल दास के द्वारा ही वीर विनोद की रचना की गई थी। ये चीज़ें जो सारी आप एक जगह पढ़ रहे हो ना, ये आपको हर जगह अवेलेबल नहीं होगी। चाहो तो कोई सी भी किताब उठा करके देख सकते हो। अगर सारी चीज़ें एक जगह, इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ें एक जगह मिल जाए तो गारंटी मेरी। तो देखो आपको याद रखना है वीर विनोद की रचना किनके द्वारा की गई थी? कविराज श्यामल दास के द्वारा ही वीर विनोद की रचना की गई थी, ठीक है। चलिए आगे हम बात करेंगे छत्तीसवें नंबर पे राम नारायण चौधरी के बारे में। तो राम नारायण चौधरी की अगर हम बात करें, बिजोलिया व बेंगू किसान आंदोलन में इन्होंने भाग लिया। इनकी जो पुस्तक है बीसवीं सदी का राजस्थान नाम से इनकी पुस्तक है। पत्रकार के रूप में राजस्थान केसरी, तरुण राजस्थान, नवीन राजस्थान आदि पत्रों का इन्होंने संपादन किया है। तो साथियों रामनारायण चौधरी से जो प्रश्न बनता है तो क्या-क्या प्रश्न बन सकते हैं? एक इंपॉर्टेंट प्रश्न तो ये बनता है कि राजस्थान केसरी, तरुण राजस्थान, नवीन राजस्थान, इन पत्रों का संपादन किनके द्वारा किया गया? तो आंसर क्या रहेगा? राम नारायण चौधरी के द्वारा ही राजस्थान केसरी, तरुण राजस्थान और नवीन राजस्थान इन पत्रों का संपादन किया गया था। रामनारायण चौधरी की पुस्तक कौन सी? तो आंसर रहेगा बीसवीं सदी का राजस्थान। ये किसकी पुस्तक है? रामनारायण चौधरी की। और इन्होंने साथियों जो बिजोलिया, अभी देखो हमने किसान आंदोलन वगैरह पढ़े नहीं है, प्रजामंडल है, एकीकरण है, ये चीज़ें आपके बच रही है। तो आने वाले पाँच दस दिनों में ये चीज़ें भी कंप्लीट करवा दी जाएगी। बिजोलिया व बेंगू किसान आंदोलन में रामनारायण चौधरी ने भाग लिया था। सैंतीसवें नंबर पे हम देखेंगे साथियों तो भोगीलाल पांड्या के बारे में। देखो भोगीलाल पांड्या से सिर्फ एक ही प्रश्न बनता है, वो है वांगड़ के गांधी किसको कहा जाता है? तो भाई वांगड़ के गांधी, वांगड़ के गांधी की संज्ञा किसको दी गई है? भोगीलाल पांड्या को दी है। तो आंसर क्या रहेगा आपका? वांगड़ के गांधी किसको कहते हैं? भोगीलाल पांड्या को कहा जाता है। दोनों तरीके से प्रश्न पूछ सकते हैं कि वांगड़ के गांधी किसको कहते हैं? भोगीलाल पांड्या को। या भोगीलाल पांड्या को किसकी संज्ञा दी गई है? तो वांगड़ के गांधी की संज्ञा दी गई है। याद रखना है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें है साथियों, मोस्ट इंपोर्टेंट चीजें हैं। भोगीलाल पांड्या जो कि क्या कहलाते हैं? वांगड़ के गांधी कहलाते हैं। अड़तीसवें नंबर पे हम देखेंगे गोकुल भाई भट्ट के बारे में। तो देखो वांगड़ के गांधी कौन थे? भोगीलाल पांड्या, ठीक है ना। वांगड़ के गांधी तो भोगीलाल पांड्या और राजस्थान के गांधी है साथियों गोकुल भाई भट्ट। समझ रहे हो बात को?
कोई डाउट है क्या? समझो बात को। वांगड़ के गांधी तो भोगीलाल पांड्या और राजस्थान के गांधी गोकुल भाई भट्ट। याद रखना है, लिख लो इन चीजों को आप, ठीक है ना। राजस्थान के गांधी किसको कहा जाता है? गोकुल भाई भट्ट को कहा जाता है। या फिर गोकुल भाई भट्ट को किसकी संज्ञा दी गई है? तो राजस्थान के गांधी की संज्ञा दी गई है। किनको दी गई है? गोकुल भाई भट्ट को। चलिए उनचालीसवें नंबर पे हम देखेंगे तो उनचालीसवें नंबर पे है विजय सिंह पथिक। साथियों जन्म यूपी में हुआ था, राजस्थान में, राजस्थान के नहीं थे ये, कहाँ के थे? उत्तर प्रदेश के थे ये, लेकिन इनका संबंध राजस्थान से कैसे है तो देखो, बिजोलिया किसान आंदोलन जो हुआ था साथियों, इसका नेतृत्व विजय सिंह पथिक ने ही किया था। और बिजोलिया किसान आंदोलन कहाँ पर हुआ था? राजस्थान में हुआ था। विजय सिंह पथिक का मूल नाम जो था, मतलब बचपन का जो इनका नाम था, वास्तविक नाम अगर हम देखें तो विजय सिंह पथिक का वास्तविक नाम था भूप सिंह। क्या नाम था इनका? भूप सिंह इनके जन्म का नाम था साथियों। प्रारंभिक नाम पूछ ले, बचपन का नाम पूछ ले, जन्म का नाम पूछ ले, वास्तविक नाम पूछ ले विजय सिंह पथिक का, तो आंसर क्या रहेगा आपका? भूप सिंह आपका सही उत्तर होगा। विजय सिंह पथिक का जन्म कहाँ पर हुआ था? तो उत्तर प्रदेश में। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश में विजय सिंह पथिक का जन्म हुआ था। साथियों विजय सिंह पथिक की अगर हम बात करें तो राजस्थान में किसान आंदोलनों का जनक किसको कहा जाता है? विजय सिंह पथिक को ही राजस्थान में किसान आंदोलनों का जनक कहा जाता है। किसान आंदोलन जो राजस्थान में हुए हैं, इनके जनक कौन है? विजय सिंह पथिक है। बिजोलिया किसान आंदोलन का इन्होंने नेतृत्व किया था। इन्होंने वर्धा से, वर्धा कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में। तो राजस्थान केसरी व अजमेर से नवीन राजस्थान और तरुण राजस्थान नामक पत्र निकाले। अजमेर में राजस्थान सेवा संघ की भी इन्होंने स्थापना की थी। तो देखो विजय सिंह पथिक में से जो प्रश्न बन सकते हैं, क्या-क्या प्रश्न बनते हैं विजय सिंह पथिक में से? पहला प्रश्न, विजय सिंह पथिक का मूल नाम भूप सिंह। विजय सिंह का पथिक का जन्म कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश में। राजस्थान में किसान आंदोलनों का जनक किसको कहा जाता है? विजय सिंह पथिक को। बिजोलिया किसान आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? तो विजय सिंह पथिक ने किया था, ठीक है ना। अगला जो प्रश्न इनसे बनता है कि इन्होंने राजस्थान केसरी नामक जो पत्र निकाला था वो कहाँ से निकाला था? तो वर्धा से। नवीन राजस्थान पत्र निकाला था, ये कहाँ से निकाला? अजमेर से। तरुण राजस्थान नामक पत्र निकाला, ये भी कहाँ से निकाला? अजमेर से। और इन्होंने कौन से संघ की स्थापना की? राजस्थान सेवा संघ की स्थापना की, कहाँ पर की? अजमेर में की। साथियों ये most important question Vijay Singh Pathik से बन जाते हैं। अब नेक्स्ट बात करेंगे हम चालीसवें नंबर पे मेजर शैतान सिंह के बारे में। किसके बारे में बात करेंगे? मेजर शैतान सिंह के बारे में बात करेंगे। तो देखो मेजर शैतान सिंह को बाणासुर के शहीद के नाम से जाना जाता है भाई। किस नाम से जाना जाता है? बाणासुर के शहीद नाम से मेजर शैतान सिंह को जाना जाता है। मरणोपरांत परमवीर की उपाधि से सम्मानित इनको किया गया था। साथियों, जब ये शहीद हो गए थे मेजर शैतान सिंह दुश्मनों से लड़ते लड़ते हुए, तो इन्होंने इनको मतलब मरने के बाद में परमवीर चक्र से सम्मानित किया था। किसको? मेजर शैतान सिंह को। मेजर शैतान सिंह से जो प्रश्न बनता है, राजस्थान के रहने वाले थे, बाणासुर के शहीद किसको कहा जाता है? तो मेजर शैतान सिंह को ही क्या कहा जाता है? बाणासुर के शहीद कहा जाता है। साथियों, एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है आपसे, ठीक है ना। अब हम इकतालीसवें नंबर पे बात करेंगे अर्जुन लाल सेठी के बारे में। तो अर्जुन लाल सेठी का एक बहुत ही प्रसिद्ध कथन आता है। कौन सा कथन है? मैं राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन निकालेगा। ये कथन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये कथन किसका है? अर्जुन लाल सेठी का है। डायरेक्टली प्रश्न पूछ लिया। ये चीजें आपको मैंने क्या कहा, मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, हर जगह नहीं देखने को मिल सकती है और ये यहाँ से प्रश्न बनेंगे जरूर है, इस वीडियो से प्रश्न बनेंगे जरूर है, गारंटी के साथ कह रहा हूँ मैं इस चीज़ को। तो देखो, बहुत ही प्रसिद्ध कथन है साथियों ये कि अगर मैं राज्य की नौकरी करूंगा तो अंग्रेजों को भारत से बाहर कौन निकालेगा। ये कथन किसने कहा था? ये कथन कहा था अर्जुन लाल सेठी ने। ये कथन विशेष रूप से आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए बयालीसवें नंबर की ओर बढ़ते हैं। आप देखो किसी भी चीज़ को कैसे याद रख सकते हो। जैसे आपके आसपास अर्जुन लाल सेठी नाम आ रहा है ना, तो आपके पास आसपास अर्जुन नाम का कोई व्यक्ति है। अब आप कैसे याद रखोगे कि उसने क्या कहा था कि अरे मुझे नौकरी वोकरी नहीं करना, मैं तो भारत से अंग्रेजों को बाहर निकाले निकालने का काम करूंगा, अर्जुन ने कहा था ये। मतलब ऐसे याद रख सकते हो आप, ठीक है ना। चलिए बयालीसवें नंबर पे हम देखते हैं। आपके बयालीसवें नंबर पे देखेंगे मोतीलाल तेजावत के बारे में। साथियों, मोतीलाल तेजावत को कहा जाता है आदिवासियों का मसीहा। कौन है? मोतीलाल तेजावत। क्यों कहा जाता है इनको आदिवासियों का मसीहा? क्योंकि इन्होंने आदिवासियों के साथ मिलकर ही जन आंदोलन किए थे साथियों। आदिवासियों की जो मांगे थी वो किसके माध्यम से बाहर आई थी? मोतीलाल तेजावत के माध्यम से। इसी वजह से मोतीलाल तेजावत को क्या कहा जाता है? आदिवासियों का मसीहा कहा जाता है। क्या कहा जाता है मोतीलाल तेजावत को? आदिवासियों का मसीहा। तेजावत ने सभी आदिवासियों को एकता की शपथ दिलाई, जिससे यह एक ही आंदोलन कहलाया। सीधी सी बात है, मतलब एक ही आंदोलन का संबंध किससे है? तो एक ही आंदोलन का संबंध किससे है साथियों? मोतीलाल तेजावत से है। इन्होंने जो जितने भी सब आदिवासी थे वहां पर गए और सभी आदिवासियों को किसकी शपथ दिलाई? एकता की। हम सभी एक बिल्कुल एकता में रहेंगे साथियों। और इसको ही क्या कहा जाता है? एक ही आंदोलन। मतलब एक ही आंदोलन के जनक कौन है? मोतीलाल तेजावत है, जिनको आदिवासियों का मसीहा भी कहा जाता है।
तेजावत के नेतृत्व में आदिवासियों ने 21 सूत्री मांगों को लेकर उदयपुर में धरना दिया था साथियों। और महाराणा ने, जो वहाँ के उदयपुर के महाराणा थे, इन्होंने 18 मांगे इनकी मान मांग ली थी। तीन मांगे इनकी नहीं मानी थी, लेकिन 21 में से 18 जो मांगे थी वो आदिवासियों की मांगे मान ली गई थी साथियों। तो ये हमने मोतीलाल तेजावत के बारे में पढ़ा। दो चीज़ें मोस्ट इंपोर्टेंट है कि उन कौन सी कि आदिवासियों का मसीहा किसको कहा जाता है, मोतीलाल तेजावत को। एक ही आंदोलन का जनक किसको कहते हैं, मोतीलाल तेजावत को। और इन्होंने कितनी मांगों को लेकर प्रदर्शन किया था, तो 21 सूत्री मांगों को लेकर इन्होंने धरना दिया था साथियों। चलिए तियालीसवें नंबर पे हम देखेंगे बलवंत सिंह मेहता के बारे में। देखो बात करें अगर बलवंत सिंह मेहता की, तो मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष थे साथियों ये। उदयपुर में वनवासी छात्रावास की इन्होंने स्थापना की। बलवंत सिंह मेहता भारतीय संविधान निर्मात्री सभा के प्रथम सदस्य और संविधान बनने पर उस पर हस्ताक्षर करने वाले प्रथम सदस्य, सॉरी यहाँ प्रथम सदस्य नहीं आएगा, प्रथम सदस्य तो सिर्फ नीचे आएगा। देखो क्या मिस्टेक हुई है टाइपिंग यहाँ पर। बलवंत सिंह मेहता भारतीय संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य थे और संविधान जब बना था तो उस पर हस्ताक्षर करने वाले प्रथम सदस्य थे साथियों ये। तो देखो बलवंत सिंह मेहता के बारे में दो चीजें विशेष तौर पे याद रखनी है। कौन कौन सी, कि मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, तो आंसर रहेगा बलवंत सिंह मेहता ही मेवाड़ प्रजामंडल के प्रथम अध्यक्ष थे। दूसरा प्रश्न बना कि जो संविधान बन गया था उस पर हस्ताक्षर करने वाले प्रथम सदस्य कौन थे, तो भी आपका आंसर क्या रहेगा, बलवंत सिंह मेहता ही। यहाँ पर प्रथम नहीं आएगा, ये सिर्फ यहाँ पर सदस्य थे और यहाँ साइन करने वाले प्रथम सदस्य थे साथियों, संविधान बनने के बाद में उस पर साइन करने वाले। चलिए हम चौवालीसवें नंबर पे देखेंगे तो चौवालीसवें नंबर पे कौन आता है, जमनालाल बजाज का नाम आता है। जमनालाल बजाज से जो प्रश्न पूछा जाता है वो क्या प्रश्न पूछा जाता है कि महात्मा गांधी के पांचवें पुत्र किसको कहते हैं। महात्मा गांधी का पांचवा पुत्र, जैसे महात्मा गांधी के कितने पुत्र थे, चार पुत्र थे, तो चार पुत्र तो थे ही, अब इनका पांचवा पुत्र कहा जाता है साथियों जमनालाल बजाज को। किसको कहा जाता है, जमनालाल बजाज को महात्मा गांधी का पांचवा पुत्र कहा जाता है। एग्जाम में इस प्रश्न को पूछा जा सकता है डायरेक्टली आपसे कि महात्मा गांधी का पांचवा पुत्र किसको कहते हैं, तो आंसर क्या रहेगा, जमनालाल बजाज को ही महात्मा गांधी का पांचवा पुत्र कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आपसे एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट हम पैंतालीसवें नंबर पे बात करेंगे सागरमल गोपा के बारे में। तो देखो सागरमल गोपा जो है इनका संबंध जैसलमेर जिले से था। इनसे जो प्रश्न बनता है, 3 अप्रैल 1946 को जैसलमेर की जेल में सागरमल गोपा पर मिट्टी का तेल डालकर इनको जिंदा जला दिया गया था साथियों, ठीक है। और उपचार सही नहीं होने के कारण इनकी असामयिक मृत्यु हो गई थी। तो सागरमल गोपा जो एक स्वतंत्रता सेनानी थे, यहाँ से प्रश्न डायरेक्टली आपसे पूछा जाता है कि किस स्वतंत्रता सेनानी को जैसलमेर की जेल में जिंदा जला दिया गया था, तो आंसर क्या रहेगा, सागरमल गोपा को। कब जिंदा जलाया था साथियों इनको, 3 अप्रैल उन्नीस छियालीस को। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से भी आपसे पूछा जा सकता है। चलिए हम छियालीसवें नंबर पे हम बात करेंगे। देखो छियालीसवें नंबर पे है केसरी सिंह बारहट। तो केसरी सिंह बारहट के बारे में देखेंगे, वायसराय लॉर्ड कर्जन द्वारा आयोजित दिल्ली दरबार। देख, जैसे एक दरबार हुआ था नागौर दरबार। कौन सा दरबार हुआ था? नागौर दरबार। उसी प्रकार एक दरबार हुआ था दिल्ली दरबार। तो नागौर दरबार तो अकबर ने आयोजित किया था नागौर में, और जो ये दिल्ली दरबार है ये वायसराय लॉर्ड कर्जन के द्वारा आयोजित किया था। कहाँ पर? दिल्ली में। कब आयोजित किया गया था? 1903 में। मतलब सीधी सी बात है कि भारत अंग्रेजों के अधीन था साथियों इस समय। तो यहाँ पर जो भारत के जो महाराणा थे, शासक थे, इनको दिल्ली में बुलाया गया लॉर्ड कर्जन के द्वारा 1903 में। मेवाड़ के महाराणा भी कहाँ पर जा रहे थे साथियों? दिल्ली में जा रहे थे, ठीक है ना, दिल्ली दरबार में जा रहे थे। तो मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह भी यहाँ पर भाग लेने जा रहे थे। तब केसरी सिंह बारहट ने डिंगल भाषा के तेरह सोरठे लिखकर महाराणा को भेजे। इनमें राणा के जो पूर्वज है उनके साहस और शौर्य का वर्णन किया था। इन सोरठों को चेतावनी के चूंटिये कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन क्या क्या बना कि भाई चेतावनी के जो चूंटिये हैं ये किसकी रचना है? तो केसरी सिंह बारहट की। ये इन्होंने किसको भेजे थे? मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को इन्होंने भेजे थे। कब भेजे थे? जब फतेह सिंह भाग लेने जा रहे थे। कहाँ पर? दिल्ली दरबार में 1903 में। दिल्ली दरबार किसने आयोजित किया था? लॉर्ड कर्जन के द्वारा इसको आयोजित किया गया था। तो साथियों इन्होंने जो ये तेरह सोरठे भेजे, इन तेरह सोरठों को ही क्या कहा जाता है? चेतावनी के चूंगटे। मतलब सीधी सी बात है, इन्होंने ये जो सोरठे भेजे थे तेरह सोरठे, इसमें ये लिखा था कि जिस प्रकार से आपके जो पूर्वज थे वो कितने साहस, उनमें कितना शौर्य था, वो कभी भी किसी भी दुश्मन के आगे झुके नहीं थे और आप वहाँ पर उन शामिल होने जा रहे हैं एक तरह से अधीनता स्वीकार करने। तो इनको ऐसा लगा कि बिल्कुल यार सही बात है, अपन तो बहुत ही अच्छे वंश के हैं, मतलब साहसी वंश, शौर्य वंश है अपना, तो तो मैं भी वहाँ नहीं जाऊँगा। और साथियों केसरी सिंह बारहट के जो ये तेरह सोरठे इन्होंने पढ़े, चेतावनी के चूंगटिए, इनको पढ़ करके इन्होंने अपना इरादा बदल दिया और इन सोरठों से प्रभावित होकर के फतेह सिंह दिल्ली दरबार में उपस्थित नहीं हुए थे। तो मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ें यहाँ से आपसे पूछी जाती है कि चेतावनी के चूंगटिए किसने लिखे थे? केसरी सिंह बारहट ने। किस रूप में? तेरह सोरठों के रूप में लिखे थे साथियों। आगे हम देखेंगे तो देखो जब केसरी सिंह बारहट की बात आती है तो जब इन्हें अपने पुत्र प्रताप सिंह की शहादत की सूचना मिली तो इन्होंने प्रसन्नता से कहा, किसकी बात है ये? ये बात की जा रही है केसरी सिंह बारहट की। किसकी बात की जा रही है? केसरी सिंह बारहट की बात की जा रही है भाई। तो इन्होंने क्या कहा, जब इनके पुत्र प्रताप सिंह की शहादत, मतलब ये शहीद हो गए थे, इनके पुत्र थे प्रताप सिंह, तो इन्होंने क्या कहा, भारत माता का पुत्र उसकी मुक्ति के लिए शहीद हो गया, इसकी मुझे बहुत प्रसन्नता है। ये कथन किसका था? केसरी सिंह बारहट का ये कथन था जब उनके पुत्र की शहादत की सूचना इनको मिली थी। क्लियर है यहाँ तक सभी के?
अब हम देखेंगे साथियों यहाँ पर सैंतालीसवें नंबर पे नानक भील के बारे में। देखो, नानक भील 13 जून 1922 को डाबी गांव के तालाब की पाल पर एक विशाल जनसभा का आयोजन कर रहे थे। तो यहाँ पर नानक भील उपस्थित थे। सभा में जनसमूह जोशीले नारे लगा रहे थे। देखो, समझो पूरी बात को। नानक भील के द्वारा एक सभा का आयोजन किया गया। कहाँ पर? डाबी गांव में, ठीक है ना। कहाँ पर किया गया? डाबी गांव में। कब किया गया? 13 जून 1922 को। तो बिल्कुल वहां पर बहुत सारे जो लोग थे, जन समूह था, वो बिल्कुल जोशीले नारे लगा रहा था। तो वहाँ कुछ अंग्रेज मतलब पुलिस वाले भी थे, एक तरह से वर्तमान में भी रहते हैं, कोई भी आप सभा करते हो तो वहाँ पुलिस वाले भी रहते हैं। तो वहाँ पर भी उस समय अंग्रेज, अंग्रेजों के अधीन था भारत, तो साथियों अंग्रेजों के अधीन ही पुलिस वाले थे। तो वहाँ का जो पुलिस अधीक्षक था इकराम हुसैन, क्या नाम था? इकराम हुसैन। वो बहुत ही जब नारे लगे तो एक तरह से उसके अंदर ऐसा लगा कि यार ये तो फिर एक तरह से जले पे नमक छिड़कना हो गया। तो गोल इसने क्या आदेश निकाला कि भाई गोलीबारी और लाठीचार्ज का इन्होंने आदेश दे दिया। और पहली गोली किसके लगी? नानक भील को लगी साथियों, और वो मंच पर ही शहीद, शाहिद नहीं शहीद, टाइपिंग मिस्टेक है, तो शहीद हो गए थे साथियों। तो ये नानक भील के बारे में आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई वहां पर पुलिस अधीक्षक कौन था? जब नानक भील जी शहीद हुए तो वहां पर पुलिस अधीक्षक था इकराम हुसैन। किसने आदेश दिया गोलीबारी का? इकराम हुसैन ने। और इनकी मृत्यु कहाँ हुई? डाबी गांव में इनकी मृत्यु हुई। प्रश्न यही बनता है, नानक भील की मृत्यु कब और कहाँ हुई? डाबी गांव में तेरह जून उन्नीस सौ बाईस को नानक भील की मृत्यु हुई थी। और साथियों मृत्यु कैसे हुई थी? गोली लगने की वजह से। और गोली चलाने का आदेश किसने दिया था? जो पुलिस अधीक्षक इकराम हुसैन था, इसने ही गोली चलाने का आदेश दिया था। अड़तालीसवें नंबर पे हम गोकुल लाल असावा के बारे में पढ़ेंगे। तो गोकुल लाल असावा से संबंधित प्रश्न बन सकता है कि भाई ये कहाँ के निवासी थे? तो ये देवली टोंक के निवासी थे। उनचासवें नंबर पे हम पढ़ेंगे माणिक्य लाल वर्मा के बारे में। तो देखो जो माणिक्य लाल वर्मा है, कुछ समय तक बिजोलिया किसान आंदोलन का इन्होंने नेतृत्व किया। चौबीस अप्रैल 1938 को मेवाड़ प्रजामंडल की इन्होंने स्थापना की। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बृहत्तर राजस्थान के ये प्रधानमंत्री भी बने थे साथियों। देखो बृहत्तर राजस्थान, हम राजस्थान का जो एकीकरण है इसके अंतर्गत पढ़ने वाले हैं। तो प्रश्न क्या क्या बन सकता है माणिक्यलाल वर्मा से संबंधित कि मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना किसने की? आंसर रहेगा माणिक्यलाल वर्मा ने। कब की? 24 अप्रैल 1938 को की। और स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद बृहत्तर राजस्थान के प्रधानमंत्री कौन बने थे? माणिक्यलाल वर्मा बने थे साथियों। ठीक है, यहाँ तक। पचासवें नंबर पे हम बात करेंगे टीकाराम पालीवाल के बारे में। तो देखो टीकाराम पालीवाल के बारे में जो प्रश्न पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? तो आंसर रहेगा राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री थे टीकाराम पालीवाल। और ये राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कब बने थे? तीन मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को। मतलब सीधी सी बात है कि भारत आज़ाद हो गया था, उसके बाद की बात है। तो राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री अगर पूछ ले, आंसर क्या रहेगा? टीकाराम पालीवाल। कब बने थे? तीन मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को। इक्यावनवे नंबर पे बात करेंगे जयनारायण व्यास के बारे में। तो साथियों 11 नवंबर 1918 को पुष्करना युवक मंडल की इन्होंने स्थापना की। 1936 में बंबई से अखंड भारत नामक दैनिक समाचार पत्र निकाला। नवंबर उन्नीस सौ बावन से नवंबर उन्नीस सौ चौवन तक राजस्थान के मुख्यमंत्री रहे और लोकनायक के नाम से इनको संबोधित किया जाता है। तो जयनारायण व्यास से संबंधित प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट एक तो ये बन जाता है कि लोकनायक किसको कहा जाता है, तो आंसर रहेगा जयनारायण व्यास को। जयनारायण व्यास राजस्थान के मुख्यमंत्री कब से लेकर कब तक रहे? तो नवंबर उन्नीस सौ बावन से नवंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहे। ठीक है, यही दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं जयनारायण व्यास से। नेक्स्ट हम देखेंगे साथियों बावनवें नंबर पे विजयदान देथा के बारे में। देखो विजयदान देथा जिसको बिज्जी के नाम से भी जाना जाता है, किस नाम से? विजयदान देथा को बिज्जी के नाम से भी जाना जाता है। जोधपुर जिले के थे। इनकी कहानी दुविधा पर फिल्म निर्माता मणि कौल ने दुविधा नामक और शाहरुख खान ने इसी कहानी पर पहेली नामक फिल्म बनाई थी। तो सोचो आप, रचना की दुविधा किसने? विजयदान देथा ने। और फिल्म बनाई दुविधा किसने? मणि कौल ने। फिर इसी दुविधा नामक कहानी पर शाहरुख खान ने भी एक फिल्म बनाई जिसका नाम था पहेली। क्या नाम था? पहेली। मतलब दुविधा नामक कहानी पर कितने कितनी फिल्में बनी? दो फिल्में बनी साथियों। इनकी बातारी फुलवारी चौदह खंडों में है। देखो बातारी फुलवारी मोस्ट इंपोर्टेंट, मैंने स्टार भी लगाया यहाँ पर, ठीक है ना। स्टार लगाने का सीधा सा मतलब है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीज़। विजयदान देथा की रचना है बातारी फुलवारी, जो कि कितने खंडों में है साथियों? चौदह खंडों में है। तो प्रश्न पूछ ले कि बातारी फुलवारी कितने खंडों में है? चौदह खंडों में। और प्रश्न पूछ लिया कि बातारी फुलवारी के लेखक कौन है, तो आपका आंसर क्या रहेगा? विजयदान देथा ही बातारी फुलवारी के लेखक है। राजस्थान सरकार ने, ने राजस्थान सरकार ने इन्हें प्रथम राजस्थान रत्न देने की घोषणा 31 मार्च 2012 को की थी और शायद 2013 में इनकी मृत्यु हो चुकी है साथियों, ठीक है ना। मोस्ट इंपोर्टेंट जो चीज़ है वो है बातारी फुलवारी, किसकी रचना है? विजयदान देथा की, जो कितने खंडों में है? चौदह खंडों में। और इनकी कौन सी कहानी पर फिल्में बनी थी? तो दुविधा नामक कहानी पर इनकी जो दुविधा नामक कहानी है इस पर फिल्में बनी थी। देखो हाँ, ये मृत्यु भी 10 नवंबर 2013 को लिख रखा है यहाँ पर, कोई दिक्कत नहीं। अब हम देखेंगे कन्हैयालाल सेठिया के बारे में। देखो लोकप्रिय गीत जो है धरती धोरारी, उसकी रचना कन्हैयालाल सेठिया ने ही की थी। और साथियों इनकी एक और मोस्ट इंपोर्टेंट रचना है पातल और पीतल। कौन सी रचना है? पातल और पीतल। ये रचना भी किसकी है? कन्हैयालाल सेठिया की ही ये रचना है। तो प्रश्न पूछ लिया जा सकता है आपसे कि पातल व पीतल किसकी रचना है? आंसर क्या रहेगा? कन्हैयालाल सेठिया की। धरती धोरारी गीत किसकी रचना है? तो ये भी आपका आंसर क्या रहेगा? कन्हैयालाल सेठिया की रचना है।
तो भाई ये वीडियो आपका कंप्लीट होता है और लगभग हमने तिरपन मोस्ट इंपोर्टेंट व्यक्तियों के बारे में पढ़ा। अब वैसे तो कुंभा, प्रताप वगैरह ये भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इनको तो हम इतिहास में पढ़ लेंगे ना, यहाँ पर क्यों ही क्यों संख्या बढ़ाए। तो साथियों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास थी, कैसी लगी कमेंट करके बताएं और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आपने ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो ऐप को भी डाउनलोड जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का।